साथियों नमस्कार। UPLekhpal के 7000 पदों पर भर्ती आपके लिए निकाली जाने वाली है, जिसके लिए सूचना आ चुकी है बहुत समय पहले ही। आपने ये सुन लिया है कि 7000 पोस्ट आने वाली हैं, एक पोस्ट नहीं 7000 पोस्ट हैं। दूसरा, मैंने आप लोगों को ये भी बताया था, अगर आप लोग सतर्क नहीं हुए तो इसमें आपको कुछ नहीं मिलेगा भर्ती में। देखिए, ये केवल उनके लिए है जिन्होंने पेट एग्ज़ाम दिया था 2023 वाला, यानी 2023 वाले पेट एग्ज़ाम में बैठे बच्चों के लिए ही ये है। जो 2022 में बैठे थे पेट एग्ज़ाम में, 2023 में नहीं बैठे, उनके लिए भी नहीं है। जिन्होंने पेट एग्ज़ाम 2023 नहीं दिया उनके लिए भी नहीं है। 2024 में पेट एग्ज़ाम हुआ ही नहीं है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहूँगा, ये भर्ती बिल्कुल भी 2023 के पेट के एग्ज़ाम पर नहीं होनी चाहिए। अगर आप लोग पूछेंगे तो मैं तो अपनी तरफ से आपको यही बिल्कुल रिप्लाई दूंगा। और आप लोग अगर सतर्क हो जाएं, आप लोग यदि आवाज़ उठा लें तो बिल्कुल आपको इसमें सेफ्टी मिल सकती है कि 2023 के पेट के स्कोर कार्ड पे क्यों होगा ये। एक बार बताइए, आपका जो पेट का स्कोर कार्ड है वो एक वर्ष के लिए जारी किया जाता है, तो क्यों नहीं वर्ष के शुरुआत में ही आपका पेट का एग्ज़ाम कराया जाए। और मैं तो ये कहूँगा कि इस एग्ज़ाम को ही इससे हटा दिया जाए। बेसिकली इसके लिए दो एग्ज़ाम करा लो, ये बेटर हो जाएगा, ये बेटर हो जाएगा। और दूसरी चीज़ एक बात बोलूँगा कि पेट का एग्ज़ाम जिसका अच्छा नहीं गया, क्या वो और भर्तियों में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर सकता था? आपने एक बच्चे को बस इसी एग्ज़ाम से तुलना कर दिया, इसी एग्ज़ाम से कंपैरिजन कर दिया आपने कि अगर आपका पेट एग्ज़ाम सही गया है तो आगे के लिए आप एलिजिबल हो आने वाली वैकेंसियों के लिए, वरना जो हम upsssc की वैकेंसी कराएंगे आने वाले समय में, एक साल में, अगले में, और एक साल नहीं, ये दो दो साल के लिए काम कर जाता है पेट का स्कोर कार्ड, तो उसमें आपको मौका नहीं मिलेगा। ये एक ही एग्ज़ाम कैसे डिसाइड कर सकता है, कैसे ये, क्योंकि अब सबका तो ये सही जाएगा नहीं, क्योंकि इसमें लगभग लगभग 30-35 लाख बच्चे आवेदन डालते हैं। और आपने देखा होगा जब शुरुआत में पेट एग्ज़ाम जब जारी किया गया, शुरुआत में लगभग 35 लाख बच्चे थे और 2023 के पेट एग्ज़ाम में लगभग 20-21 लाख बच्चे ही रह गए, यानी 10 से 15 लाख ने ऑलरेडी पहले ही इस पेट एग्ज़ाम को छोड़ दिया। अब उनके मन में एक बात आ रही है कि सात हज़ार पद आने वाले हैं, वो भी lekhpal के सात हज़ार पद हैं। और बिगुल बच चुका है कि ये यूपी ट्रिपल एस सी कराने वाली है 2023 के पैट के स्कोर कार्ड पे, है ना। ऐसा होता है और मे बी ऐसा ही होगा कि 2023 के पैट के स्कोर कार्ड पे ही होगा। और आपके लिए देखिए मैं फिर से कहूँगा ये धोखे वाली बात होगी, क्योंकि अगर भर्ती 2024 में आ रही है तो पैट का स्कोर कार्ड भी 2024 का ही होना चाहिए, 2023 का किसी भी कीमत पर सूट नहीं करता इसको, है ना। पर आवाज़ उठाए कौन, बोले कौन, सब यूट्यूब चैनल वाले कर लेंगे। भाई आप क्या करोगे फिर, आपके बस का कुछ नहीं है क्या? आप भी उठोगे तभी तो कुछ हो पाएगा। देखिए भाई मैं आपको और थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। अगर पैट एग्ज़ाम आपने दिया था 2023 वाला, उसमें इतना ज़्यादा बच्चों का बुरा हाल रहा कि उसमें ये मान के चलना 30 नंबर 35 नंबर बनाना भी बच्चे को बहुत कैड़ा पड़ गया, है ना, बहुत कैड़ा पड़ गया। अब कहेंगे आप कि अगर सर ये 2023 के पैट के स्कोर कार्ड पे ही होती है तो एक सेफ स्कोर क्या रह सकता है? <clears throat> देखिए सेफ स्कोर आपको बता के चलूँगा और मे बी उसी के आसपास कहीं ना कहीं ये, ये जो भर्ती है वो घूमेगी, क्योंकि बच्चों का जो चयन होगा लगभग 12 गुना बच्चे लिए जाएं या इससे थोड़ा और ऊपर बच्चे लिए जाएं, है ना, लगभग 12 गुने के आसपास ही लेता है ये वैसे। तो आप मान के चलना कि अगर आपका स्कोर 25 से प्लस है, 25 से प्लस, इतनी बुरी हालत थी पैट 2023 के एग्ज़ाम की कि 25 नंबर 30 नंबर बनाने भी बच्चे को बहुत कड़े पड़ गए थे। अगर 25 प्लस है तो पूरे चांस हैं, अगर 30 प्लस है आपका स्कोर तो महा चांस है फिर, यानी आप इस एग्ज़ाम में बैठने ही वाले हो। ना कोई इसमें ट्रिपल सी की, ना ही कोई कंप्यूटर का अन्य कोई कोर्स इसमें मांगा जाता है, ऐसी कोई एलिजिबिलिटी इसकी नहीं है। आप टेन प्लस टू पास हों यानी बारहवीं पास हों, उसके साथ साथ आपके पास में 2023 का पैट स्कोर कार्ड हो जिसमें आपके मार्क्स लगभग 30 से ऊपर हैं तो बिल्कुल महा सेफ जोन में जाओगे। अगर 25 प्लस भी हैं तो पूरे चांस हो जाएंगे, और लगभग 20 के आसपास हैं तो देखिए चांस बिल्कुल ख़त्म है। 20 के आसपास वालों को बिल्कुल नहीं बुलाया जाएगा, क्योंकि उनके पास में जितना उन्हें चाहिए ना वो 30 से और 25 प्लस से बात कवर हो सकती है, है ना। तो ये मैंने आपको सेफ स्कोर कार्ड भी इसका बता दिया कि अगर ऐसा हुआ तो ये होगा, वरना आप प्रयास कर लीजिए, है ना, प्रयास करके देख लीजिए, अपने नेता मंत्री इनको ज्ञापन वगैरह देकर देख लीजिए, ना जाने आपकी बात सुन ली जाए। जो पैट स्कोर कार्ड 2023 के जरिए ये भर्ती होने वाली है, मे बी पॉसिबल है कि 2024 के पैट एग्ज़ाम के बाद इस भर्ती को कराया जाए। देखिए प्रयास तो आपको करना होगा, क्योंकि बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये अपनी लाइनें बहुत सुनी है, तो आपको कोशिश तो करना होगा। lekhpal के 7000 पदों की अधिसूचना अगले माह, यानी नोटिफिकेशन बोला गया है कि अगले माह, ठीक है ना, इस महीने के लिए। तो देखिए मैं यहाँ पर पूरा अपडेट आपको देता हूँ।
ये N B T Nav Bharat Times bureau की तरफ से, लखनऊ की तरफ से एक अपडेट जारी किया गया था, जिसमें अगले महीने lekhpal के पदों पर भर्ती की प्रक्रिया 7000 पद बताएगी, ये शुरू करने वाला है यूपी ट्रिपल एस सी। आगे सूत्रों के मुताबिक अक्टूबर के पहले हफ्ते में भर्ती के लिए विज्ञापन निकले जाने की तैयारी है। लेकिन देखिए, अब ये अपडेट है पुरानी, मैंने आपको पहले ही बताया था, लेकिन आप लोगों को मैं एक चीज़ बताने के लिए आया था, आप लोग सचेत हो जाइए, क्योंकि अक्टूबर का फर्स्ट वीक है ना, अक्टूबर का फर्स्ट वीक, ये जो फर्स्ट वीक है ना, बिल्कुल गुजरने वाला है और गुजर चुका है, है ना। फर्स्ट वीक तो गुजर चुका, क्यों? क्योंकि देखिए आपको पता है आज कौन सी डेट है, ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, ठीक है ना। तो अक्टूबर का पहला वीक तो गया, अब पहला वीक गया, हो सकता है मे बी दूसरे वीक या अक्टूबर के टिल एंड तक आ जाए, है ना, अक्टूबर के टिल एंड तक इसकी नोटिफिकेशन आ जाए। तो भाई नोटिफिकेशन आने से पहले अगर आप चाहते हैं कि हमको भी इस एग्ज़ाम में बैठना है तो वो बिल्कुल बैठें, लेकिन इसके लिए प्रयास करिए, नेताओं से मिलिए, मंत्रियों से मिलिए, इसके खिलाफ ज्ञापन दीजिए। जैसा आपने यूपी पुलिस, पुलिस में प्रयास किया था, है ना, 60,244 के लिए प्रोटेस्ट किया था, ऐसा प्रोटेस्ट करना पड़ेगा, तब कोई फेरबदल की संभावना है, वरना फेरबदल इसमें होना नहीं है, क्योंकि 2023 के पैट स्कोर कार्ड पे ये भर्ती हो जाएगी, ये याद रखना आप। यानी आप ज़िंदगी में फिर आपको मौका दूसरा मिलना है नहीं। शुक्रवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक उच्च स्तरीय बैठक में राजस्व विभाग के खाली पदों पर प्रक्रिया जल्द शुरू करने की मांग की और निर्देश दिए। इसमें lekhpal के साथ साथ लिपिक सहवर्ग के लगभग 2000 पदों पर भी भर्ती होने वाली है। इन दोनों पदों पर भर्ती के लिए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को जल्द ही अधियाचन भेजा जाएगा, यानी सूचना इन्हें भेजी जाएगी। तो आपके लिए अच्छा मौका है। ट्वेल्थ पास, ट्रिपल सी कोई योग्यता नहीं, कंप्यूटर कोई नहीं चाहिए, कोई हाइट मैटर नहीं करता इसमें, है ना। बस आप लोगों को थोड़ा सा आपका नॉलेज परीक्षण लिया जाएगा, ट्रेनिंग दी जाएगी और आप लोगों को ज्वाइनिंग जो है वो दे दी जाएगी। इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता आपके पास में, है ना। lekhpal बनने का एक बड़ा अच्छा मौका है आपके पास, ठीक है ना। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने अपने दोस्तों के पास में शेयर करिएगा, ताकि सभी लोगों तक ये न्यूज़ पहुँचे, सभी लोग सतर्क हो जाएं। और कट ऑफ का मैंने आंकड़ा आप लोगों को बता दिया है कि 25 के आसपास और 25 से ऊपर जिसके है ना, उसे तो बुलाया जाएगा, और जो 30 से ऊपर है उसे तो बिल्कुल 101% बुलाया जाएगा जिसके 30 से ऊपर है। लेकिन 25 से प्लस जिनके और 30 के बीच के अंक हैं उनकी कुछ संभावना बिल्कुल बनेगी।